जय हिंद साथियों, आप सभी का एक बार फिर स्वागत करता हूं आपके अपने पसंदीदा यूट्यूब चैनल him Guruji में। तो साथियों, जैसा कि थंबनेल देख के आपको पता चल गया होगा, आज हम डिस्कस करेंगे जो आपके कंप्यूटर साइंस के कुछ क्वेश्चन है। तो दोस्तों, आपका जो एग्ज़ाम होने वाला है JOA IT Hamirpur board द्वारा, दोस्तों इसके लिए हम प्रिपरेशन शुरू कर देते हैं, क्योंकि दोस्तों इसमें पहले 1133 पोस्टें थी, इसमें कुछ इंक्लूड हो गई है, तो ये टोटल पोस्ट जो आपकी सत्रह सौ छप्पन हो गई है। तो साथियों, इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ जो इसका सिलेबस है, इसमें आपको जो है 120 क्वेश्चन का जो है कंप्यूटर साइंस पूछा जाएगा, 120 क्वेश्चन, और उसमें आपका जो बाकी क्वेश्चन बचते हैं उसमें आपको हिमाचल जी के, करंट अफेयर और ऑल इंडिया जी के, दोस्तों इस प्रकार के जो जनरल नॉलेज है वो पूछा जाएगा। और उसमें सबसे ज़्यादा जो पूछा जाएगा वो है 120 क्वेश्चन आपके कंप्यूटर साइंस से। तो दोस्तों हम सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं, आप सभी जो है वीडियो को देखते रहिएगा। मैं टाइम टू टाइम आपके लिए सभी जनरल साइंस की वीडियो लाते रहूँगा। तो दोस्तों शुरू करने से पहले मैं छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा उन लोगों से जो पहली बार मेरे यूट्यूब चैनल से जुड़ रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ में बेल आइकन है, बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि मैं आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो लाते रहता हूं और आप मेरे चैनल के साथ बने रहिएगा। तो दोस्तों शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आप लोगों के सामने इस प्रकार से है, इंटरनेट से सॉरी इनमें से इंटरनेट का जनक कौन है? दोस्तों चार ऑप्शन दिए गए हैं आपके सामने, आपको बताना है कि इंटरनेट का जो जनक है वो कौन है। इसमें चार ऑप्शन दिए हैं, आपको चूज करना है चार में से क्या है। Masayoshi Son, doctor Vinton G Cerf, Bill Gates या बिमल जालान। इसमें जो आपका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन नंबर बी रहेगा, जो आपके विंटन जी सर्फ है, इन्होंने जो है इंटरनेट की खोज की थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, कंप्यूटर के मस्तिष्क को क्या कहा जाता है? स्मृति, हार्ड डिस्क, सीपीयू और कुंजी पटल। चार ऑप्शन आपके सामने है। जो आपका सही आंसर है दोस्तों वो होगा आपका सीपीयू। सीपीयू की फुल फॉर्म होती है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, इसको कंप्यूटर का दिमाग माना जाता है। सीपीयू का विस्तृत रूप क्या है? मैंने आपको बताया है कि सीपीयू की जो फुल फॉर्म होती है वो आप देख सकते हैं, ऑप्शन नंबर ए में दिया है control and primary unit, B में दिया है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, सी में दिया है computer and process unit, D में दिया है आपका उपयुक्त सभी। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट सीपीयू।
अगला प्रश्न आप देख सकते हैं, कंप्यूटर के संदर्भ में ए एल यू का तात्पर्य है। दोस्तों ए एल यू इसकी फुल फॉर्म आपको बतानी है। यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, चार में से कौन सा सही होगा? पहला ऑप्शन है algebraic logic unit, arithmetic logic unit, algebraic logic unit और arithmetic logic unit, local unit. अच्छा, इसमें जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी है आपका arithmetic logic unit, A L U, arithmetic logic unit इसका सही आंसर होगा। अगला प्रश्न, भारत का प्रथम कंप्यूटरीकृत डाकघर कहाँ स्थित है? दोस्तों भारत का प्रथम कंप्यूटरीकृत डाकघर कहाँ पर स्थित है? चार ऑप्शन है आपका मुंबई, कोलकाता, चेन्नई और नई दिल्ली। आपका जो सही आंसर होगा वो है आपका नई दिल्ली में आपका भारत का पहला कंप्यूटरीकृत डाकघर स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न है आपके लिए, सूचना राजपथ किसे कहा जाता है? सूचना राजपथ, इंटरनेट, ईमेल, सेलुलर फोन या कंप्यूटर। तो उसमें सही आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए है इंटरनेट। इंटरनेट को दोस्तों सूचना राजपथ कहा जाता है। दोस्तों इस प्रकार के क्वेश्चन आपके जो एग्जाम होना है उसमें जनरल क्वेश्चन पूछे जाने हैं, क्योंकि ये आपका प्लस टू बेस्ड एग्जाम होगा, प्लस टू के लेवल के इसमें सभी जो सिलेबस आना है। तो दोस्तों ये जो सिंपल से क्वेश्चन है, ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाने हैं। तो आपको यदि मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को आप लाइक कर दीजिएगा और साथ में अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा। आपका एक लाइक दोस्तों मुझे मोटिवेशन देता है, मैं आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो लाने की कोशिश करता हूँ। अगला है शब्द, आवाज़, ईमेल और ऐसे कार्यों को अनुदित करना जिसे लोग सिस्टम यूनिट प्रोसेस करने वाले प्रारूप में समझ सकते हैं, उसे डैश डैश के रूप में जाना जाता है। ऑप्शन नंबर आपका ए है device drivers, device reader, input, input devicing और आपका आउटपुट डिवाइसेस। इसमें आपका ऑप्शन नंबर सी आपका इनपुट डिवाइसेस आपका सही ऑप्शन रहेगा। सीपीयू का प्रमुख कार्य है। सीपीयू की फुल फॉर्म मैंने ऊपर भी आपको पूछी थी कि सीपीयू की फुल फॉर्म क्या होती है, आप कमेंट बॉक्स में बता देना, मैंने इससे पहले आपको बताई है। यदि आपको याद है तो कमेंट बॉक्स में बताना। इसमें पूछा है कि सीपीयू का प्रमुख कार्य क्या होता है। प्रोग्राम अनुदेशकों पर अमल करना, डाटा जानकारी भावी प्रयोग हेतु स्टोर, डाटा और जानकारी प्रोसेस करना और ए और सी दोनों। तो आपका ऑप्शन ए और सी दोनों होगा। इसमें ए और सी में आपका देख सकते हैं डाटा अनुदेशकों पर अमल करना और डाटा और जानकारी प्रोसेस करना सीपीयू की का मुख्य कार्य होता है। और फुल फॉर्म आप कमेंट बॉक्स में बताना कि इसकी फुल फॉर्म क्या होती है। अगला है भारत में सर्वप्रथम चेन्नई भारत में सर्वप्रथम चेन्नई में प्रकट होने वाला प्रथम वायरस कौन सा था? दोस्तों ये चेन्नई में पहला वायरस जो प्रकट हुआ था ये था सीवरेन। सीवरेन जो कंप्यूटर वायरस था वहाँ पे प्रकट हुआ था। नेक्स्ट है सीपीयू में कंट्रोल मेमोरी और डैश डैश यूनिट होता है। सीपीयू में क्या होता है? कंट्रोल मेमोरी और क्या होता है? चार ऑप्शन दिए आपके पास, अर्थमेटिक लॉजिक, माइक्रो प्रोसेस, आउटपुट और रोम। सीपीयू में क्या होता है आपको? Arithmetic logic, option number A आपका सही रहेगा, अर्थमेटिक लॉजिक होता है। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर निम्नलिखित में से कौन सा कार्य नहीं करता? इनमें से कौन सा कार्य नहीं करता है कंप्यूटर? इनपुटिंग, प्रोसेसिंग, कंट्रोल और ऑर्डर स्टैंडिंग, इनमें से कौन सा नहीं करता है? Option number D order standing नहीं करता। अगला प्रश्न, मेगाबाइट में मापा जाता है भूकंप, जनसंख्या, कंप्यूटर की समृद्धि या शक्ति व्यय की क्षमता। इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं दोस्तों। इसमें जो सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी आपका कंप्यूटर की समृद्धि जो है मापी जाती है। साथियों, मैं आपको बता देता हूँ कि इस वीडियो में हम ट्वेंटी क्वेश्चन डिस्कस करेंगे और यदि आपको आप सभी का इस वीडियो पे अच्छा रिस्पॉन्स आएगा तो मैं आने वाले टाइम में आपका जो एग्ज़ाम है आपके <coughs> सॉरी JOA IT का, तो उसके लिए मैं आपके लिए अच्छी आगे आपकी जनरल साइंस की, कंप्यूटर साइंस और जनरल साइंस की वीडियो लाऊंगा। यदि आपको वीडियो ये पसंद आएगी, अच्छा रिस्पॉन्स आएगा, तो आपके लिए मैं एक और वीडियो लाते रहूँगा, इसमें बहुत सारी वीडियो लाते रहूँगा और आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो लाऊंगा। आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तों, और आप हमारे Instagram पेज को भी फॉलो कीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। Facebook पेज को भी फॉलो कीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप वहाँ पे मुझे फॉलो कीजिएगा, कोई भी मुझसे बातचीत करना चाहता है आप वहाँ पे मुझसे बात कर सकते हैं। और साथियों, यदि आपने JOA IT का फॉर्म नहीं भरा है अभी तक, तो मैं एक वीडियो बनाई है कि आपको फॉर्म कैसे फिल करना है, उसका लिंक आपको मैं आई बटन यहाँ पे आपको दिखेगा, आई बटन में दे दूंगा, आप वहाँ पे क्लिक करके देख सकते हैं कि आपको फॉर्म कैसे फिल करना है। अगला प्रश्न है, विश्व की सबसे बड़ी कंप्यूटर निर्यात कंपनी कौन सी है? IBM, कैमक्वैक, कैम्पैक और HP, HCL। IBM, IBM दोस्तों सबसे बड़ी कंप्यूटर की जो है कंपनी विश्व में है। अगला है, इनपुट डैश डैश इनपुट को आउटपुट में रूपांतरित करता है। चार ऑप्शन है, central processing unit, printer, output unit, इनमें से कोई नहीं। Processing unit, central processing unit आपको जो है इनपुट से आउटपुट में स्थानांतरित करता है। अगला है, प्राथमिक या मुख्य मेमोरी होती है? रैम, रोम, ये दोनों या इनमें से कोई नहीं। इसका दोस्तों सही आंसर है सी, यानी कि रैम और रोम दोनों ही। और आपको मैं बताता हूँ रैम और रोम की जो फुल फॉर्म होती है, जो आपकी रैम है इसकी फुल फॉर्म होती है रैंडम एक्सेस मेमोरी, और रोम की फुल फॉर्म होती है रीड ओनली मेमोरी। आपको ये फुल फॉर्म भी पूछी जा सकती है, तो इस पर आप ध्यान रखिए। रैंडम एक्सेस मेमोरी और रीड ओनली मेमोरी इसकी जो है फुल फॉर्म होती है।
अगला आपका जो प्रश्न है सोलह, डैश डैश डिवाइस मनुष्य द्वारा समझे जाने वाले डाटा और प्रोग्रामों को ऐसे रूप में बदल देता है जिसे कंप्यूटर प्रोसेस कर सकता है। चार ऑप्शन है आपके, प्रिंटिंग, आउटपुट, मॉनिटर और इनपुट। आपका सही आंसर क्या होगा? इनपुट। गणना और तुलना के लिए कंप्यूटर के किस भाग का प्रयोग किया जाता है? एएलयू, कंट्रोल, डिस्क और मॉडल। सही आंसर है आपका एएलयू। इसकी फुल फॉर्म मैंने आपको एएलयू की फुल फॉर्म आपको ऊपर बताई थी, यदि आपको याद है तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। शब्द परास अधिक होने से कंप्यूटर की गति बढ़ जाती है, घट जाती है, कोई परिवर्तन नहीं होता, उपयुक्त में से कोई नहीं। शब्द परास, वर्ड लेंथ, इसमें सही आंसर है आपका जो इसकी गति है बढ़ जाती है। सीपीयू, सीपीयू के गति को प्रभावित करने वाले कारक है शब्द परास, कंप्यूटर घड़ी, कैश मेमोरी, उपयुक्त सभी। सही आंसर क्या है इसका दोस्तों? उपयुक्त सभी। जो आपका सीपीयू की जो गति है इसको प्रभावित कौन करते हैं? शब्द परास भी करता है, कंप्यूटर घड़ी भी करता है, कैश मेमोरी भी करता है। ये तीनों ही इसको जो है गति को बढ़ा देते हैं। इसमें आपको उपयुक्त सभी का सही आंसर होगा। इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन दोस्तों, प्रथम गणना यंत्र डैश डैश है। आप इसको ऐसे भी लिखते हैं, प्रथम गणना यंत्र डैश डैश है, प्रथम गणना यंत्र है घड़ी, डिफरेंस इंजन, अबेकस या कैलकुलेटर। तो साथियों इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका अबेकस। क्या होगा दोस्तों? अबेकस। तो साथियों हमने आज जो है कंप्यूटर के 20 क्वेश्चन डिस्कस कर दिए हैं। आपको कैसे लगे कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताना, वीडियो को लाइक ज़रूर करना यदि आपको पसंद आई, और अपने दोस्तों को भी वीडियो ज़रूर शेयर करना। आपको मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। I hope आपको ज़रूर पसंद आई होगी। और जो पहली बार चैनल से जुड़ रहे हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, आपके लिए ऐसी ही वीडियो अब आते रहेगी। यदि इसका अच्छा रिस्पॉन्स मुझे मिलेगा तो आपके लिए मैं इसके बाद फिफ्टी क्वेश्चन की जो अगली वीडियो होगी मैं आपको फिफ्टी क्वेश्चन एक वीडियो में लाऊंगा। तो आपको जो कंप्यूटर 120 क्वेश्चन है वो सारे मैं कवर कर दूंगा अपने चैनल पे, यदि आप मेरे चैनल पे बने रहेंगे। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।